क्षेलो फ्रेंस स्वागत आप सबी का हमारी यूट्यूब चैनल गौल तो सेक्षेस में फ्रेंस आज की जो वीडियो है या जो क्लास है उसमें हम लोग कैमेस्टर का PCQs को discuss करेंगे जिसमें 15-16 PCQs को discuss करेंगे और आपको क्या है कि यह आपका आने वाले एक्जाम जो GS का section आता है जिसमें chemistry और physics की questions के अगर मातरा के मुद बाथ करें वो ज्यादा हो रही है परमाडू वाद यानि atomic theory की खोच किसने की थी, atomic theory किसने दी थी, तो option है rather fold, अवगैद्रो, मैंडलीफ या डालटन, ठीक है, तो जो परमाडू वाद यानि atomic theory जो पेश की थी, पदार्थ की, वो की थी आपके डालटन जी ने, वहाई पर बात करते हैं आफ सभी को मालूम है और इसी वीडियो में नीचे भी आपको उन्होंने दी थी और रधर हैं तो रधर फोल्ड आप तरी को मालूम है उन्हें प्रोल्टॉन की खोज़ की ठीक है चलिए नेक्स प्लशन है आपका इसी पदात का वाउस सबसे चोटा कर सुच्टम कर जिसका विभाजन नहीं हो देखिए बहुत अच्छा कोश्चन है आपने जो है अच्छे दरीके से जब आप जो वह लाइनर के तौर पर जो हम लोग जो डफिनेशन परते हैं कमपाउंड होगें मौलीक्यूलियों का परमारु यह तक्त्त्व होगए यह अपने बहुत अच्छे से पढ़ा होगा चलिए नेक्स कोशन है कौन सा युग्म सुमेलित नहीं है ठीक है आपको देखना है इसमें अविश्कार और अविश्कारक के हैं ठीक है प्रोटॉन मैंने बताया था रदर फोल जी ने खोश की थी न्यूट्रॉन चैडविक बिल्कुल सही है इसके लिएक और आपका जो है एक शॉट्रिक है इट पर नाचो या इटा पर नाचो ठीक है इट हो जाएगा इट का जो होता है इट उससे इस फॉर इलक्ट्रॉन टी फॉर थॉम्सन आ जाएगा इट पर हो जाएगा पास हो जाएगा आपका प्रोटॉन और राज से हो जाएगा रदर फोल नाचो से आ बात करते हैं एकर चोथ वाले कोच्छन टो वह थोड़ा साब खुदी देख लेखें होती है तो उसमें क्या होता है सब्सक्राइब जो है outer most cell पर क्या होता है outer most cell हो गया या पुरी कच्छाओं में rotate करता रहता है ठीक है तो electron जो है आपका नाभिक में तो नहीं हो सकता ठीक है और जो नाभिक होता है आपका positive क्यालाया जाता है ठीक है तो अगर हमनों nucleus की बात करते तो positive ion basically बोलते हैं तो proton and neutron होता है nucleus में क्या present ह होता पी वा एन तो यानि proton and neutron चौथे का हो जाएगा option number one और option यानि option नबर ए और दी क्योंगी दोनों से इन ठीक है चलिए नेक्स कोशन है radio activity का पता स्वरपतम किस ने लगाया था important question है आपका madam क्योरी आइंस चींड अधर फोर या henry बैकुलर ने लगाया था तो किस ने लगाया था पांचवे का हो जाएगा आपका henry बैकुलर में चलिए कपूर को किस विधी से शुद किया जाता है कपूर को किस विधी से शुद किया जाता है उसका right अंसर हो जाएगा सब्ली में यह उर्ध पातन किरिया की द्वारा कपूर को हम लोग शुद किया जाता है important question है ठीक अच्छा इसके साथ एक और आपका कैसे question बनता है द मेल्टिंग या फ्यूजन बोला जाता है melting या fusion लिख लिजेंगा यह आता है वाल लाइन में solid से liquid में जो conversion होता है क्या कहा जाता या क्या कहा जाता है तो क्या हो जाएगा solid से लिक्विड में जो परिवर्थन होता है उसको मेल्टिंग कहा जाता है ठीक है और वैसे अगर कुश्चन आपका ऐसे आजाए कि सॉलिट से गैस में जो परिवर्थन होता है उसको क्या कहते हैं तो उसको आपको बोलते हैं कि सब्लीमेशन यह झामि उर्थ पतंप रिख निने इसको आपको क्या बोलता है सब्लीमेशन ठीक है अगर दिखें union लिक्विट से ग्यास यह तु होता है तो वह पानी गर्म करते होंगे तो पानी ज्यादा में प्रोटान की संख्या को क्या कहा जाता है यह आपने फॉर्मॉला भी यूज किया होगा तो इसको अटॉमिक नंबर का जा था परमाणू कुर्माण। देखे परमाणू कुर्माण। हम लिखते हैं अटॉमिक नंबर is equal to number of protons यानि जो अटॉमिक नंबर होता है वो प्रोटॉनों की संख्या के पराबर होता है। चली, नियस कोशन है सामान ये ताप वा दाब पर विभिन गैसों के एक ग्राम अडू का आयतन कितना होता है। सामान ये ताप वा दाब पर विभिन गैसों के एक ग्राम अडू का जो आयतन होता है वो आपका होता है 22.4 लीटर क्या होता है 22.4 यानि 22.4 लीटर। नेक्स्ट कोश्चन है एक मोल में जैसे मैंने अबगादरो नंबर बताया था ना उसी की बारे में है एक मोल में कुल परमालू की कितनी संख्या होती है तो ये आपका हो जाएगा 6.023 10 to the power 23 देख लिजेगा ऑप्शन नंबर 6 का राइट अंसर हो जाएगा मतलब क्या कि ए एक मोल में कुल परमालू की संख्या कितनी होती जिसको हम लोग अबगादरो नंबर बोलते हैं तो होता है 6.023 10 to the power 23 नेक्स्ट कोशन है आपका रेडियम की खोच किसी ने की थी मैंने बताया था रेडियम की खोच मैं आगे बता दूँगा आपको आपका हो जाएगा रॉ ठीक है है क्या है जल है अलकोहल है एथर है या नेफ्था है ठीक है तो 11 का हो जाएगा ऑप्शन नंबर यूनिवर्सल सॉल्वेंट के नाम से जाना जाता है जल किसके नाम से यूनिवर्सल सॉल्वेंट के नाम से जाना जाता है जल क्या है यूनिवर्सल सॉल्वेंट चलि लित्मस पेपर यानि बदल देता है यानि ऐसकर निले लित्मस पेपर पर क्या पर्तक्रिया करता है तो यह लाल कर देता है तो आप दोग जाकर आप दोग सकता है। नेक्स चेस में रक्त का pH मान क्या है जो रक्त है उसका pH मान कितना होता है तो रक्त का जो pH मान होता है 7.4 होता है 7.4 ठीक देखे 7 से नीचे 7 पर आपका उदासीन होता है किसी भी चीज का अगर pH मान 7 है तो वो उदासीन होगा 7 से कम पर वो अमलों में परिवर्थित होता है य एक कि यह girls शुद्र का प्याच मान कितना अब करकि आता है ऊपियाच्छमान आपका है एप जो अटिरियाश साथ तो अगरworm प्रन और हम अच्छछ दूसे speak के लाता है डूतेरियं में कंते है Torah करे exam कह ऩविए अपयागी light option देख लीजे, एक neutron एम proton, दो neutron एम एक proton, दो neutron एम दो proton, एम दो proton ठीक है, तो इसका right answer आपका हो जाएगा एक neutron वह proton ठीक है, यह नहीं option number A इसका right answer हो जाएगा एक नहीं नेट question है, सबसे हलका तथ light element इसमें से कौन सा है ये चार option है उनमें से सबसे हलका तत्तो कौन सा है helium है sodium है hydrogen है potassium है ठीक है तो आप सभी को मालूम है कौन सा है सबसे हलका तत्तो hydrogen ठीक तो सबसे हलका तत्तो क्या हो जाएगा hydrogen light element hydrogen तो आज की वीडियो में सिर्फ इतना है वीडियो पसंद आई हो तो प्लीज हमारे चानल गोल्ड सब्सक्राइब करें अपने फ्रेंट सरकें में वीडियो को शेर जरू करें वीडियो को प्लीज लाइक जरू करतें थेंक यू